मेरे प्यारे देशवासियों, हम मेंसे शायद ही कोई ऐसा हो जिसने अपने जीवन में आकास से जुड़ी कलपनाई न की हो। बच्पन में हर किसी को आकास के चान, तारे, उनके कहानिया आकर्सिक करती हैं। युवाओं के लिए आकास छुना सपनों को साकार करने का परियाय होता है। आज हमारा भारत जो इतने सारे ख्षेत्रों में सफलता का आकास छु रहा है, तो आकास या अंत्रीक इससे अच्छुता कैसे रह सकता है। बीते कुछ समय में हमारे देश में स्पेस सेक्टर से जुड़े कई बड़े काम हुए हैं। देश की इनी उपलब्दियों में से एक है इन स्पेस नाम की एजन्सी का निर्माण। एक ऐसी एजन्सी जो स्पेस सेक्टर में भारत के प्राइवेट सेक्टर के लिए नए आउसरों को प्रमोट कर रही हैं। इस सुरुवात ने हमारे देश के युवाओं को विशेश रुप से आकरशित किया है। मुझे बहुत से नवजवानों के इस से जुड़े संदेश भी मिले हैं। कुछ दिन पहले जब मैं इन स्पेस के हेड़क्वाटर के लोकारपन के लिए गाया था तो मैंने कई युवाँ स्टार्टप्स के आईडियाद और उत्सा को देखा। मैंने उनसे काफी देर तक बात्चित भी की। आप भी जब इनके बारे में जानेंगे तो हैरान हुए बिला नहीं रह पाएंगे। जैसे कि स्पेस स्टार्टप्स की संख्या और स्पीर को ही ले लीजे। आज से कुछ साल पहरे तक हमारे देश में स्पेस सेक्टर में स्टार्टप के बारे में कुछ सोचता तक नहीं था। आज इनकी संख्या सो से भी ज़्यादा है। इस सभी स्टार्टप्स ऐसे ऐसे आइडिया पर काम कर रहे हैं जिनके बारे में पहले या तो सोचा ही नहीं जाता था। या पर प्रावेट सेक्टर के लिए असंभव माना जाता था। उधान के लिए चेन्नाई और हैदराबाद के दो स्टार्टप्स हैं अगनिकूल और स्काइरूट्स ये स्टार्टप्स ऐसे लाँच वेहिकल विक्सित कर रही हैं जो अंतरीक्स में छोटे पेलोर्स लेकर जाएंगे। इससे स्पेस लाँचिंग की कीमत बहुत कम होने का अनुमान है। ऐसे ही हैदराबाद का एक और स्टार्टप्स त्रू स्पेस सेटलाइट डिपलोयर और सेटलाइट के लिए हाइट टेक्नलोजी सोलर पैनल्स पर काम कर रहा है। मैं एक और स्पेस स्टार्टप्स दिगंतरा के तनवीर एहमत से भी मिला था। जो स्पेस के कच्रे को मैप करने का प्रयास कर रहे हैं। मैंने उन्हें एक चैलेंज भी दिया है कि वो ऐसी टेक्नलोजी पर काम करें जिसे स्पेस के कच्रे का समाधान निकाला जा सके। दिगंतरा और द्रूप स्पेस दोनों ही 30 जुन को इस रोके लॉंच वहिकल से अपना पहला लॉंच करने जा रहे हैं। इसी तरह बैंगलुरू के एक स्पेस टार्टप एस्ट्रॉम की फाउंडर नेहा भी एक कमाल के आडिया प्रकाम कर रही है। ये स्टार्टप ऐसे फ्लेट एंजीना बना रहा है जो नए कवल छोटे होंगे बलकि उनकी कॉस भी काफी कम होगी। इस टेक्नलोजी की डिमान पूरी दुनिया में हो सकती है। साथियों, इन स्पेस के कारकम में मैं मैंसाना की स्कूल स्टूडेंट बेटी तन्वी पटेल से भी मिला था। वो एक बहुती छोटी सेटेलाइट पर काम कर रही है। जो अगले कुछ महिनों में स्पेस में लौंच होने जा रही है। तन्वी ने मुझे गुजराती में बड़ी सरलता से अपने काम के बारे में बताया था। तन्वी की तरह ही देश के करीब साड़े साथ सो स्कूल स्टूडेंट्स अमरित महुसों में ऐसे ही 75 सेटेलाइट पर काम कर रहे हैं। और भी खुशी की बात है कि इन में से जादातर स्टूडेंट्स देश के छोटे शहरों से हैं। साथियों ये वही युवा है जिनके मन में आज से कुछ साल पहले स्पेस सेक्टर की छवी किसी सिक्रेट मिशन जैसी होती थी। लेकिन देश ने स्पेस रिफॉर्म्स किये और वही युवा अब अपनी सेटेलाइट लाँच कर रहे हैं। जब देश का युवा आकास छुने को तयार है तो फिर हमारा देश कैसे पिछे रह सकता है।